गोरखनात हाना छेत स्थीर गोरखनात मंदिरी के सामने लख्की एलेक्ट्रिक एंड इलेक्ट्रोनिक्स की दुकान में अग्यात कारोनों से विशन आग लग गई जिससे दुकान में रखा हुआ लाखो का सामान जल कर खाक हो गया है दुकान के प्रप्राइटर नवीन कुमार के अनुसार गुरुवार की सुभह पांच बजे के करीब इस्थानी लोगों ने उन्हें सूचना दी कि उनके दुकान में आग लग गई है इस दौरान लोगों ने फायर बिर्गेट को भी आग लगने की सूचना दी मौके पर पहुंची दमकल की तीन गाड़ियों ने आग पर काबू पाया तब तक दुकान में रखा हुआ टीवी, फ्रीज, वाशिंग मसीन, आरो, सिस्टम सहीद, अने इलेट्रोनिस के सामान जल कर खाक हो गए शौप माली के नुसार करीब 18 से 20 लाख रुपए के नुकसान का अनुमान है आग लगने के कारोनों का अभी पता नहीं लग पाया है लेकिन अनुमान है कि आग शौट सरकिस के कारण लगी है मौके पर पहुँची मुकामी पुलिस घटना की तप्तिश में जुट गई है ड्सूपवरा झाल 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 झाल